हाइब्रेट क्लासेश चाहिए ना तो रिकॉर्डिंग तो ज़रूरी है हम लोग क्या शुरू कर रहे हैं एथिक्स अभी सबसे पहले शुरूरात करेंगे एथिक्स की डेफिनेशन से एथिक्स की डेफिनेशन समझने के पहले हमको क्या समझना पड़ेगा कि यह morality क्या चीज सकता कुछ बच्चे हो सकता बोल सकते सर आप राइट हो आप अच्छे हो आप जस्ट हो कुछ बोल सकते ने आप बुरे हो है ना आप रॉंग हो आप अनजस्ट हो इस इंडिविजियल ओरिंटेशन और इंडिविजियल ओरिंटेशन हमेशा क्या करता रहता परसंट टू प support करूँगा that death penalty should be abolished यही बोलूँगा मैं लेकिन हो सकता है कोई लोग बोले कि नहीं sir death penalty गलत तो है बुरी तो है unjust तो है लेकिन some rarest of the rare cases में देना पड़ती है for example terrorism हो जाए है ना तब death penalty आप justify करोगे हाँ तब वो ठीक है हाँ तब वो just है हाँ है death penalty क्या है person to person vary कर रही है right for example homosexuality कुछ लोग बोलते हैं वो सही है वो उनका अधिकार है कई लोग बोलते हैं वो just भी है legal भी है मेरे according हो सकता है वो चीज़ क्या हो गलत हो यह क्या कर रही है morality vary करती है individual to individual but for example फिर अगर मैं ethics की बात करूँ तो ethics क्या होता है जब मैं सब की morality का sum कर दूँगा तो वो क्या बन जागा ethics ethics मतलब भाई मैंने death penalty में मेरे views क्या थे यह wrong bad unjust लेकिन जब मैंने सभी लोगों से पूछा कि आप लोग क्या सोचते हो death penalty के बारे में तो majority ने क्या बोला जो भी majority ने बोला good अगर majority ने जो बोला वो क्या बन जाएगा मेरा ethics so morality is individual orientation and ethics is societal orientation यह चीज द्यान रहेगी जैसे मैंने बताया death penalty one person says it should be given another person says it should be abolished अब देखना ethics हमारे behavior को guide करता है for example मेरे according death penalty क्या है गलत है मेरे according death penalty क्या है bad है मेरे according death penalty क्या है unjust है तो कभी अगर ऐसा कोई law बनना आएगा क्या death penalty को abolished किया जाए तो मैं उसको support करूँगा क्या yes मैं उसको support करूँगा क्या death penalty should be abolished क्योंकि उससे मेरा human behavior भी पता चल रहा है जो चीज मुझे पसंद है मैं उसको support करूँगा आप लोग किसको support करोगे नहीं आप इस बिल के अगेंस चले जाओगे कि नहीं भी टेरिरिस्ट एक्टिविटी वालों को death penalty award करना पड़ेगी live in relationship कोई बोलता है good कोई बोलता है bad ethics का मतला समझ में है what is ethics societal orientation या फिर some of morality of all the individual अब देखना morality ये ethics society to society भी vary करती है जैसे for example हम लोग कहां रहते हैं Indian society या हम लोग कहां रहते हैं इंदौर में इंदौर शायद ये कैसा शेहर है कि शायद अभी तक यहाँ पर जादा तर लोग जाओ या foreign country जाओ तो वहां की society ने इसको accept कर लिया हूँ तो देखो अगर मैं class में पूछ हूँ living is good or bad तो most of you will say it is bad लेकिन अगर मैं यह question जाके लंडन के बच्चों से करूँगा तो वह ज्यादा तर क्या बोलेंगे it is good good भी है bad भी है ethics क्या करता है sorry living relationship क्या करता है partner को एक रहने का मौका देता है शादी के पहले कि क्या उनकी जम रही है की नी क्या वो long life sustain कर पाएंगे की नी तो यहाँ पर ethics क्या करती है society to society क्या कर रही है vary कर रही है ethics का सभी को meaning समझ में है so ethics is the mirror of the society ध्यान रहेगा justified by majority अब majority हमेशा सही होती है क्या not always अभी देखते है पर एक line लिखे हुए मैंने ethics is not science ethics is not science science कैसा रहता है universal science कैसा होता है universal लेकिन ethics universal होता है क्या अभी मैंने बताया society to society ethics क्या करेगा vary करेगा for example live in relationship के Indian society justify करती है नहीं तो हमारे according live-in relationship is bad, हमारे according live-in relationship is wrong, it is unjust, लेकिन अगर आप foreign में जाओगे तो live-in relationship को लोग क्या करेंगे, justify भी करेंगे, good भी है और accepted भी है, ethics is usually accepted by the society, यही बोल सकता हूँ, यह चीज़ आपको भी अच्छी लगती है, आपको भी अच्छी, सभी लोगों को अच्छी लग रही यह तो it is well-standard norms, यह बोल सकता हूँ, so ethics मतलब majoritarian concept, लेकिन आप कुछ दो example देखते हैं, for example triple तलाग, अभी बिल आया triple तलाग पे, triple तलाग को क्या कर दिया, government ने, ban कर दिया, यही क्या, अब देखना, triple तलाग, unethical है क्या, unethical है क्या, again देखना, society to society vary कर रही है, Muslim males के लिए क्या है यह, ethical था, वो क्या बोलेंगे, यह तो सही बात है, अच्छी चीज है, तीन बार तलाग बोला, T3 लिख के बेजा और तलाग हो गया, complete, यही होता था, message में, mobile में, सुविधा थी उनको एक अच्छी, कि जब चाहे तब अलग हो गया, लेकिन महिला है क्या बोलेंगी Skype और Facebook से तलाग देना क्या कर दो, बंद कर दो, तो again society है, दो society है, male की और female की, अच्छा हिंदू लोग क्या बोलेंगे, उसमें male female दोनों क्या बोलेंगे, it is unethical practice, right, क्योंकि हम लोग तो एक rational thinking सोच रहे हैं, हम लोग यह नहीं देखने कि male है female है, हमें उस से कोई impact पढ़ है क्या, नहीं, sometimes हमारा behavior neutral भी होता है, लेकिन इसमें हम neutral है क्या, नहीं, Muslims की बात है तो हम बोलेंगे कि नहीं, हमारी society के लोग है, so it is unethical, अच्छे यह illegal भी है क्या, law बनने के बाद यह illegal हो गया, बट पहले illegal था क्या नहीं, पहले यह legal था, मगर unethical था, मतलब जरूर है कि जो चीज legal हो, वो ethical हो, नहीं, यह चीज़ समझ में, अच्छा दूसरा example, mob lynching, mob lynching का मतलब क्या होता है, बहुत सारे लोग मिलके एक आदमी को क्या करें, मार दे, वहां क्यों बैठे हो, यहां क्यों नहीं बैठ रहे हो, हां, अच्छा तो अभी आ जाओ, यहां पर आ जाओ अब दूसरा example में किसका दे रहा हूँ, आगे कर लो, बैंचे इसको, आगे कर लो, दूसरा example में किसका दे रहा हूँ, mob lynching, देखना, mob lynching का मतलब क्या होता है, बहुत सारे लोग मिलके एक आदमी को मार दे, अब mob lynching, ethical है क्या, mob lynching, ethical है क्या, देखो, mob मतलब बहुत सारे ल बट it is illegal, क्या आप mob lynching में क्या कर रहे हो, किसी की killing involved है, यह बोल सकता हूँ है, तो जो चीज ethical हो, ज़रूरी नहीं है, जो चीज legal हो, वो ethical हो, ज़रूरी नहीं है, mob lynching is illegal, but it is ethical for some people, unethical भी हो सकती है, जैसे महराश्च में दो संतों की हत्या कर दी थी, Muslim mob ने, तो जो Muslim mob थी उन क्योंकि ethics का मतलब क्या होता है Бहुत सारे लोगों का orientation ethic लोगी बनाती है वैं आपके लिए कोई चीज गलत है आपके लिए इस ऑपके लिए इस जब government देख रही कि सब लोगों के लिए शीज गलत है तो गवर्मेंट लॉबी वो ही बनाएगी कि यह चीज गलत है, तो गवर्मेंट ने कोई एक्षिन लिया था? नहीं, जबकि वो चीज क्या था, वो एक्षिन क्या था? संदो को मारना इल ली गलता, तो यह चीज ध्यान रहेगी, ethics की definition समझ में आ रही है, ethics क्या होता है? societal orientation, sum of all the moralities, यह ही बोल सकता हूँ, morality मतलब orientation towards good or bad, right or wrong, just or unjust, easy है, एकदम easy है, अब next देखते हैं, why ethics is not universal, क्योंकि यह क्या करता है, society to society क्या कर रहा है, vary कर रहा है, जैसे मैंने बता है, live in relationship, और मैंने क्या बता है, non-vegetarianism देखना, non-vegetarianism is good for some people, it is bad for some people, जिनके लिए good है, वो हम बहुत सारे food grains को बचा सकते हैं, नहीं खाएंगे तो यही जानवर हो जाएंगे, right, but जिनके लिए bad है, वो क्या बोलेंगे, नहीं, we should have compassion, compassion का मतलब क्या होता है, एक होता sympathy, और एक होता है, compassion, sympathy मतलब क्या होता है, for example, आपने exam दिया, UPSC का, and you failed in the exam, ठीक है, अब आपके कोई भी रिष्टेदार ने बोला रहे, मुझे बड़ा बुरा लग रहा है, तो उनको आपसे क्या है, sympathy, लेकिन आपकी दोस्त ने भी exam दिया, और वो भी fail हो गई, अब उसको क्या है आपके साथ, compassion, compassion का मतलब होता है, कि मुझे बुरा लग रहा है, क्योंकि मैं आपको मेहनत करी, दोस्त ने भी मेहनत करी, उसको पता है कि कितनी मेहनत थी और वो फेल हो गई, लेकिन ये चीज रिष्टेदार को बताएगा, रिष्टेदार को बुरा लगा, ओ यार ठीक है, तैयारी वायरी करी, नई पास हुआ, कोई बात नहीं, लेकिन compassion का मतलब क्या होता है जब हम अपने आपको उसकी जगे पर रखते हैं, तो sympathy से बड़ा क्या होता है, compassion, तो जो लोग non-vegetarianism को अगेंस रहते हैं, वो क्या बोलते हैं, it is bad, why bad, क्योंकि वो compassion की feeling रखते हैं, वो जानवरों को अपनी जगे रखते हैं, कि अगर हम होते हैं, और हमें उस तरीके से म लोगल कल्चर रहा हैं यापर, हाँ, उन्होंने क्या किया, cultural values हमारी destroy कर दी, आज ज़्यादा तर लोगों के लिए non-vegetarianism bad है क्या, नहीं, क्यों bad नहीं है, क्योंकि उनमें compassion की feeling नहीं है, अगर उनमें compassion होता तो करते हैं, ज़्यादा तर लोगों को आप देखना, आप कु खा दो, तो वो बीच में कूत पड़ेंगे, नहीं कुट्ता नहीं मार सकते, कुट्ता नहीं मार सकते, लेकिन बकरी, गाय, भेंश, सब मार सकते, तो ऐसा क्यों कुट्ता नहीं मार सकते, मुर्गों के लडाते हैं, तमिल नाडू में, है ना, मुर्गों की fight होती है, Supreme Court ने society to society, person to person, ये चीज़ समझ में आ रही है, दूसरा मैंने living relationship आपको बताई दिया है, कि ethics क्या है, is not universal, it varies from society to society, ये दिखा दिया हमने western culture क्या है, cruel है, देखना, एक चीज और आती है, Britishers ने बहुत अत्याचार करा, क्यों करा, क्या reason था, एक तो उनमें compassion की feeling नहीं थी, दूसरा क्या था, वो religious नहीं थे, जो भी religious होता है, वो usually cruel नहीं होता, देखना, religious का मतलब क्या होता है, religion हमको क्या सिखा था, every being has soul, समय आत्मा है, किस ने बनाई ये वो आत्मा, भगवान ने बनाई है, means we all are the part and parcel of the God, हम उसी भगवान की energy को denote कर रहा है, उन्होंने nature बनाया, हम भी nature का part है, तो हमको सब के प्रती क्या रखना पड़ेगा, compassion, ये करना पड़ेगा, लेकिन ज्यादा तर लोग जैसे western culture, वो क्या है, cruel है, क्यों है, वो Indians को कैसे मार देते थे, क्यों मार देते थे, जब हमें गुस्सा आती है, अपन ये remote उठा के fake देते है, क्यों, क्योंकि हमको religious नहीं हो, तो शायद आपने ये सारी feelings आएंगी क्या, नहीं, तो वो लोग आदमियों को भी चीज वस्तु की तरह उपयोग करना शुरू कर दिया था, तो वो लोग कैसे हो गए थे, cruel, on the other hand, Indian society क्या है, compassionate, क्या है, उनके लिए ये सब wrong है, बोल सकते हैं अपन, next क्या है फैमिली के लिए भी होता हुगा, parents के लिए भी होता हुगा, friends के लिए भी होता हुगा, वे आपके बहुत सारे friends है, कोई friend आपने बोला अच्छा है, तो ये आपका क्या है, orientation है उस friend की तरफ, तो आपका orientation form कैसे हुआ, कुछ बच्चे रोड़ पें, गालिया बख रहे हैं, तो यह orientation form कैसे हुआ, कुछ लोग elders को respect करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं, तो यह उनको orientation बनता कैसे है, तो ध्यान रखना, ethics कैसे बनता है, तो ethics आपके जन्म के साथ ही क्या होता है, orientation बनना शुरू हो जाता है, it's a process from birth to death, जैसे for example, most of the people do this, right, they respect their parents, pairwear चूते हैं, and some individuals are like this, बापु जी को मार रहा है, वहाँ पर जेठालाल, और यहाँ पर जेठालाल क्या कर रहा है, बापु जी उसको डाट रहे हैं, गाली दे रहे हैं, फिर भी वो क्या कर रहा है, चरण इसपर्स कर रहा है, तो ऐसा behavior कैसे होता है, कि some individuals are like this, and some are like this, यह कैसे होता है, मैंने बता ह एथिक्स क्या है यह morality क्या है it's a process कहां से शूरू होती right from your birth अब बर्थ होती है तो बहुत सारे क्या होते हैं agents होते हैं क्या होते हैं बहुत सारे agents होते हैं जो आपको क्या करते हैं help करते हैं आपके orientation को form करने में अब देखना मैंने कुछ और चीज़े भी दिखे है ethics and morality guide your human behavior for example देखो ethics की मैंने definition बता दी अब एक definition और दी हुए ethics is well-founded standard यह क्या है well-founded standard of right and wrong जैसे for example मैंने बात करी अगर सतीप्रता सतीप्रता की मैंने बात करी क्या सतीप्रता अनेथिकल है सतीप्रता सबको बता है क्या होता है सतीप्रता मतलब अगर husband की death हो जाती तो wife को भी क्या करते उसके साथ ही जला देते हैं लड़की बोलती है न मैं आपके बीना नहीं रह सकती तो पहले की society वैसी रह सकती बोले नहीं रह सकती न कोई बात नहीं चलो साथ में हो गया काम it was justified by the earlier society why it was accepted also पहले लोग यही करते देना और सम्में accepted रहता था ऐसा नहीं कि घर में पिता जी तो बच्चे को दुखनी हो था कि मम्मी भी चले जाएंगी वो मान लेता था कि पिता गए मतलब दोनों गए समझ में लेकिन अकेली मम्मी गई तो पापा कहीं नहीं जा रहे हैं दूसरी मम्मी आने वाली है तो यह क्या था और यह ethical था ethics क्या बोलता है some of all the individual सब की morality और उस सती प्रता earlier society क्या बोलती थी yes it is accepted आज लोग क्या बोलता है no it is not accepted अचा ध्यान से देखना सती को मैंने आ पर दिया हुआ सती प्रता पहले की society तो बोलती थी it is ethical because it is accepted by most of the people but even earlier also it was illegal बोल सकता हूं मैं earlier society में भी यह क्या थी illegal विलियम बेंटिक ने सती प्रता को abolish कर दिया था कब around 1835 या दे राजा राम मोहन रोय के कहने पर आज के समय क्या है सती प्रता it is unethical as well as illegal earlier society में it was illegal but ethical और 1835 के पहले तो वो legal भी था और ethical भी था तो यह क्या हो रहा है ethics universal बचा क्या ethics change हो रहा है time के साथ भी change हो रहा है और society society to society भी क्या कर रहा वेरी दूसरा example दिया मैं डावरी डावरी में क्या हो रहा है लड़की पिताजी को लूट के ले जा रहे है नोटों की गड्डिया दिखाई दे रहे हैं डावरी सिस्टम अगर मैं earlier society की बात करूँ it was ethical पहले की society में क्या था ethical सब लोग क्या बोलते थे ह क्या है इस्टिल एथिकल आज की society में भी आप लोग कुछ भी बोलो लेकिन ज्यादा तर लोग आज भी दहेश देते ना it means dowry is still ethical अब देख न डावरी को क्या है ज्यादा तर लोगोंने क्या है बहुत बदनाम कर दिया डावरी अपने अपने गलख सिस्टम नहीं हुआ कर तो दूसरे तरीके से आप क्या करो पैसा ले जाओ यही करते थे घर दिला दिया बरतन दिला दिया कपड़े दिया सामान दिला दिया ग्रहस्ति दिला दिया सोना दे दिया cash दे दिया इट्स लाइक की घर का partition already हो चुका है लड़की को उस form में पैसा दे दिया लेकिन बाद तो थी earlier society में क्या थी ethical because it is accepted by most of the people still it is accepted by most of the people earlier society में legal थी क्या yes it was legal now it is illegal यह चीज़ ध्यान रहेगा easier सती और डावरी हस क्यों रहे एकता ethics may not be legal मैंने बता दिया ethics ज़रूरी है क्या हमेशे legal हो नहीं जैसे डावरी डावरी लीगल है क्या नहीं है बट एथिकल है क्या है ethical मतला ज्यादा तर लोग डावरी को support करते हैं हाँ आप लोग बोल सकते हो हम नहीं करते हैं मगर तुम लोग करते हो लड़कियां भी करती है जब जाओगी न घर तब देखना भाई से कैसा लड़के चीन के लेके जाओगी सामन और लड़के तो always welcome क कि कुछ आ रहा है तो फिर आने दो समझ गया चाइल्ड मैरेज चाइल्ड मैरेज भी आजकल ज्यादा तर सोसाइटी हो में तो ठीक है आप अने थिकल हो गया बट इस्टिल सम सोसाइटी चाइल्ड मैरेज एस एथिकल लेकिन वो क्या है illegal so ethics may not be legal may not be लिखा जरूरी है क्या सब्सक्राइब क्या हमेशा इसा हो कभी कभी कंक्लूजन ethics is the study of morality easier अब आपका हां बोलो ओके यह समझ में आगया सबको अब देखना आपका societal orientation कैसे बनता है देखो सबका एक individual orientation रहता है इसका एक individual orientation है इसका individual orientation है इसका individual orientation है सबका एक orientation बनता जाता है और सबके orientation को मिला देता हूं तो क्या बन जाता एथिक्स बन जाता है ethics मतलब socioだから decision ऐस इंडि गुजा स्वाम कैसे होता है तो उसके लिए हमारे पास कुछ एजेंट्स होते हैं क्या होते हैं कुछ एजेंट्स जिनकों बोलते हैं एजेंट्स ऑफ सोशलाइजेशन क्या बोलते हैं एजेंट्स ऑफ सोशलाइजेशन और यह जो एजेंट्स ऑफ सोशलाइजेशन जाती right from your birth और कब तक चलती है to your death यह होता है अब देख ना बर्थ होती है तो सबसे पहले आप किसके contact में आते हो family थोड़ा सा बड़े होते हो फिर किसके contact में आते हो friends फिर school जाते हो तो education फिर media बगरा social media का भी आजकल बहुत ज्यादा रोल है जो आपका orientation frame करता है right especially communal ideology देखते हो आप हिंदू-Muslim वाला ज्यादा तर वो कौन frame करता है media फिर कौन है religion भी आपकी orientation को frame करता है फिर inspiring personalities for example actors like अक्षे कुमार लोग उसको follow करते है हाँ लोगों को अच्छा लगता है वो अब वो क्या कर रहा है गुटका खा रहा है तो लोग भी क्या सोचेंगे yes it is good it is right it is just खाना शुरू कर देंगे पूरे भारत को क्या कर देंगे गंदा वो स्वच्च भारत का दूत भी है स्वच्च भारत मिशन में मोदी जी ने उसको दूत भी बनाया था वो स्वच्च भारत मिशन का दूत भी हो और साथ में गुटका भी खिला रहा है लोगों को यह क्या कर रहा है इंस्पारिंग परसनालिटी है लोग उसको follow करते है यह companies को मालूम advertisement companies को तो उनको पता है लोगों का orientation हमारी शराब के प्रती कैसे जगाना है अगर विराट कोहली पिएगा और गुस्सा करेगा तो लोग क्या बोलेंगे हम भी दारू पिएगगे और गुस्सा करेंगे that is wrong अजे देवगन एक तरफ अच्छे अच्छी पिक्चर करता देजब रखती की सिंगम मिंगम बना देता है और दूसरी तरफ mcdonald's दारू की दुकान अगे तो यह क्या है यह फ्रॉड लोग है लेकिन क्या है सोसाइटी में इतना दिमाग है क्या वह ऐसे रोल मॉडल्स को फॉलो करती है जो खुद में क्या है अपने आप में क्या है गलत है य वो किस ने बता आपको law ने बताया कि murder किया तो सीधा फांसी पे जाओ गए या फिर jail हो जाएगी तो कई बार laws भी क्या करते है आपको orientation frame करने में help करते है for example अब देखते हैं सबसे पहले आप किस के contact में आते हो family family से आप क्या सीखते हो patriarchy यही सीखते हो for example father is the head of the family साज्या हमको पढ़ाया कि बेटा पापा का status मम्मी से उपर है किसी ने बताया कि यह चीज पापा ने कभी बोला नहीं लेकिन बस family में डर चलता पापा आ गए बस बच्चा अंदर पढने बढ़ गया पापा आ रहे हैं बस बच्चा डर गया बोलू पापा को तो बच्चा डर गया यह क्या हो रहा है बता बता के कि that yes he is the head of the society he is the head of the society right फिर पापा है तो फिर वह status भी maintain करते हैं डाट डपड के रखते हैं सबको फेट्रियारकी है हमने किस से सीखी है फेमली फेट्रियारकी भी तो अपने आप में एक ethics है ना ethics मतलब क्या होता है good or bad right or wrong just or unjust तो हमारे according पेट्रियार्टी सिक्टेंग टरे राइट हमारे कोडिंग पेट्रियार्के जस्ट अल्सो लीगल भी ज़्यादा तरज है कि मुख्या का नाम में किसका नाम लिखा रहता है फादर का नाम लिखा घौत है दूसरा रेस्पेक्टिंग एल्डर्स यह हम कहां से सीखते हैं नुक्लियर और जॉइन जो नुक्लियर फैमिली के यह वाले जो बच्चे रहते ना यह बहुत ही materialistic बच्चे रहते हैं क्योंकि ज्यादा लोगों के साथ रहते हैं नहीं सिर्फ इनके मम्मी पापा इनको एक अलग लेकिन जो बच्चे जोइंट फैमिली में रेते हैं वो क्या सीखते हैं ? तालरेंस, विभ्र यह और वह रचने रॉक नटाव है करो वहार पाले के लिए हम एक स्यूपर व्यज्टेही हों और न्यूक्लियर फैमिली कोछ चीजय कम इसों कर पेट्रियार के सीखते ऑंगे हाँ, बट वो उतना नहीं सीखते होंगे, क्योंकि शेहरों की लाइफ में पता है न, मम्मी पापा आप दोनों और न कर रहे हैं, तो बच्चा क्या देख रहा है, मम्मी भी इक्वल है, पापा भी इक्वल है, पेट्रियार की कम सीखेगा, वोमें, एल्डर की रिस्पेक्ट क अधर में अकेला है, तो उसमें tolerance की feeling भी आईगी, कम आईगी, self-restraints भी नहीं रहेगा, क्योंकि जब समाज के बीच में ही रहा है, तो self-restraints उसको पता है क्या, कई बार आपको गुस्टा भी आती ही अपने दोस्तों पहले किन आप उनको मारने नहीं लगते हो, आप क्या क लोग, smoking and drinking, करते हैं friends, ये सारी values बच्चा कहां से लाता है, drinking करना कहां से सीखता है, क्या family से सीखता है, बहुत ही कम family ऐसी होती ही, बहुत ही कम father ऐसी होती है, जो बच्चे को बिठा के पिलाते हैं, वो सब काम किस करेता है, अपने दोस्तों करेता है, ध्यान रहेगा, next agent of social socialization कोन है, history, sorry, education, आप सब पढ़ने जाते हो, हाँ, वहाँ से आप बहुत सारी चीजे सीखते हो, like freedom struggle के बारे में आपने कहां से सीखा, history से, polity से अपने कहा सीखा, democracy, equality, fraternity, unity, integrity, ये सारी चीजे सीख रहे हो, fundamental rights, ये सब कहां से सीख रहे हो, polity से सीख रहे हो, भाई, democracy क्या है, ये भी तो अपने आप में क्या ethics है, देखना, मेरे according democracy कैसी है, अच्छी है, आपने बोला democracy कैसी है, अच्छी है, good है, इन्होंने बोला democracy अच्छी, ज्यादा तर majority क्या बोल रहे है, democracy is good, पर for example, मैं बोल रहा हो नहीं, democracy क्या है बुरी, democracy में क्या है, मैं बोलता हूँ, decision नही है, so who will win, majority, क्योंकि ethics में किसकी चलती है, majority, majority बोलती है, democracy अच्छी है, तो democracy accepted है, right, Saudi Arabia में हो सकता है, majority क्या बोलती हो, democracy is not accepted, तो democracy है क्या, नहीं है, ये चीज़ यान रहे है कि history से भी हम बहुत सारी चीज़े सीखते है, right, next agent of socialization क्यों है, media, media से हम communal चीज़ें भी सीखते है, पूरे समय हम debates देखते रहते हैं, ये ही करते हैं, caste politics भी सीखना शुरू कर जाते हैं, ये ही होता है, caste politics बहुत dominant है इंडिया में अगर पता होतो, right, और future में क्या shape लेगी, nobody knows, बर ये पता है कि बहुत खतरनाख रूप लेने वाली है future में, क्योंकि caste politics में एक को अधिकार दि जैसे मैंने बता है, murder is wrong, ये आपके मम्मी पापा ने बता है, friends ने बता है, ये किस ने बता है, आपको law ने बता है, murder कर दिया तो सीधे, समझ गए, next क्या है, बिल्कुल, inspiring personalities, picture देखिए, सब लोग picture देखने जाते हो, picture के पहले head आता, नन्दू क्या करता है, cigarette, उसकी बीव भरती रहती है, तो अक्षे कुमार उससे बुचता, क्या हुआ तेरी बीवी को, बोलता हुए ये औरतो वाली बीमारी, तो ये बोलता तेरी जैम में और कित्ती cigarette है, बोले एक और है, तो बोले 20 रुपे है, बोले जान लेने के लिए है, पर बीवी की जान बचाने के लिए है, उसकी बीवी की जान बचा के वो जो पैसे है, उससे क्या कर रहा है, सिगरेट नहीं पी रहा है, ये क्या कर रहा है, गुटका खा रहा है, बीवी को बचाने के लिए पैसे से ये क्या कर रहा है, गुटका खा रहा है, समझ गया है, इंस्पारिंग परसनालिटी, और भी एक inspiring personalities है तो कुछ inspiring personalities प्रसानलिटी सच मैं inspiring होती है और कुछ inspiring personalities fake होती है इसके जैसी समझ मैं आ गया religion religion से बहुत सारी चीज़े सीखते हो कि आप हाँ honesty सीखते हो आप religion से integrity सीखते हो integrity का मतलब क्या होता है ethics के paper में ethics का paper का पूरा नाम क्या करते हो, whatever you think, you speak and you do, कथनी और करनी में फर्क होना चाहिए क्या, नहीं, जैसे for example मैंने बुला, चोरी का, आप क्या है बड़ी इमानदारी की बाते करते हो, कि कितना भी पैसा आजा, इमानदार बने रहे, नहीं है वो, है ना, तो आप सोच रहे हो क्या इमानदारी के बारे मे आपके दिमाग में आप सोच क्या रहे थे, honesty के बारे में, बाते किसकी करते थे, honesty के बारे में, लेकिन पर्स लेके घर निकल गए, यह आप man of integrity रहे क्या, नहीं, you are not the man of integrity, integrity तब होती ही कि जब आप उस पर्स को लेके police station जाते हैं और बोलते हैं इसका है उसको लोटा दो, that is integrity, जो सोचते हैं, वो बोलते हैं, वो करते भी हैं, ज्यादा तर लोग सोचते और बोलते तो अच्छा हैं, लेकिन करते हैं क्या, नहीं, corruption free society सबको चाहिए, हाँ, लेकिन वो सोचते भी है, corruption free, बोलते भी है, corruption free, लेकिन जब खुद की बारी आती हैं, तो corruption करके निकल लेत पहिसे लेकी यह होता है इंक्रीटी का मतलब आए इंट्इग्रीटी एंस्टी से बढ़ी्र देखा जा जाए brand है अच्छा सोचो अच्छा बोलो अच्छा करो फिर क्या सीखने मिलता ह ratings दोस अधर ह neurolog कि चलते है अब हों सब को बuyorsun एक्वल है ना फिर नेक्स क्या एजेंट ऑफ सोशलाइशन बस इतन नहीं है अब एजेंट ऑफ सोशलाइशन याद हो गए कोई है फैमिली है फ्रेंड जेए एजूकेशन है और मीडिया इंस्पारिंग परस्नालिटी जे रिलीजन ए लॉज याद हो गए एथिक्स की डेफि बहुत सारे बिल्ली हाइट सब्सक्राइब कर सकते हैं लगलिज लोग बोलते हैं illegal है क्योंकि अलग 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 opinion देते हैं बट अभी तो क्या at least decriminalize है इस समय के लिए लेकिन section 377 के पहले जब judgment आया था उसके पहले it was illegal right और कितनी सजा थी पता है आपको in life imprisonment murder की सजा थी अगर कोई भी lesbian activities में involved है या gay activities में involved है तो सजा क्या थी उनको life imprisonment तो पहले judgment के पहले यह क्या था illegal बट यह ethical था या unethical था उस समय भी unethical था देखो हम लोगों को फर्क पड़ता था क्या उनसे LGBT community से बस हम लोगों का यह था भई नहीं होना चाहिए लेकिन जो लोग उस society के थे उनके लिए तो क्या था यह पूरा का पूरा law unethical वो क्या बोलते थे नहीं we also have right to choose the partner जरूर यह क्या कि female की तरफ ही male जाए यह male की तरफ ही female आए नहीं तो उस समय यह क्या था illegal लेकिन ethical था उस समय unethical था illegal भी था और unethical भी था अब क्या बोलती है अब क्या है इस समय right to choose the partner मतलब यह क्या है legal भी है और ethical भी है It is not illegal you talkcomes bharp Explorer से जूट बोलते हो गर में डशव जूट बोल रहने रहे है तो जूट बोल ना is not illegal but it is immoral गलत यह आपको पता है जूट बोलना क्या है गलत और यह कोई सिखार रहा है कि आपको भाई जूट बोलना गलत यह आपको पता है क्योंकि आपने agent of socialization et family बहुता, एंस पर आझनक को chose कि और ना राधनिय का नष्ट परेंक कुछ बेहरेंगा एने आप उसलत आव सब्सक्राइब पने आपको पताए ऑंग जुट बना अक जूटी यह illegal है क्या नहीं तो telling lies not illegal but it is immoral दूसरा example दिया हो section 377 it is legal now और यह moral है क्या yes it is moral भी है ज्यान रहेगा तो कई बार ethics illegal हो जाता है कई बार ethics legal भी हो जाता है ज्यान रहेगा अब next मैंने क्या देख रखा है अभी अपने समझा morality क्या होती है ethics क्या होती है वो frame कैसे होता है easy था अभी तक जरनी किसी को कोई डाउट है कोई डाउट नहीं है अब next क्या है values क्या है next values values का मतलब क्या होता है simple definition पढ़ो क्या लिखी हुई है बोलो preference और importance of an individual or an organization towards something लेख ना morality और ethics एक societal phenomena रहते हैं है ना आप class में तयार होके बैठते हो राइट यह क्या है क्योंकि आपको पता है कि मेरे साथ में colleagues भी बैठने वाले है ना तो आप यहां पर कैसे आयों तयार होके लेकिन जरूरी कि आपके parents आप यहां पर आते हो सब के सामने क्या बोलते हो मेरे parents अच्छे हैं आप उनको गाली देते हो नहीं इसका मतलब आपका value system क्या बोल रहा है for example pornography यहां पर आएंगे सब क्या वो लेंगे हमने आज तक कभी नहीं खुला हमने नहीं देखा यहीं बोलते हैं और घर में देखते हैं क्यों again value system यह सारी चीजें किससे decide होती है value system weak होता है तो आदमी यह सब हरकतें करता है so value का मतलब क्या होता preference or importance अगर आप भगवान की सच में respect करते हो तो आप अकेले में उनका अनाधर करोगे क्या नहीं करोगे क्यों नहीं करोगे because you really respect God है ना लेकिन अगर आप society में बेटे हो देखा है और मम्मी पापा सब बेटे तो आप तो बोलना पड़ेगा है ना मगर आप अंदर से चाहते हो क्या so value system जिसका strong रहता ना वो सबसे बड़ी आद ही है so ethics और morality से बढ़कर क्या है values समझ मैं और value का मतलब क्या है preference और importance towards anything वो कोई भी हो सकता है मैं भी हो सकता हूं teacher भी बच्चे का teacher के लिए भी कुछ ना कुछ value system होता है आप हो सकता मेर है मुँपे बोल रहे है वहा सर क्या class ली और मेरे जाते ही एक बिलकुल money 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 में गालियों की बोचार क्या कि कुछ समझ में नहीं आया है क्या पढ़ा के यह समझ में लेकिन value का aim क्या होता है देखो जिसका value system strong है value से morality बनती है है अगर आपको कोई चीज बहुत बुरी लगत तो शायद फिर आप वह act करना बंद कर दोगे laws में भी उसकी help करोगे के नहीं so value से बनती है morality और morality से क्या बनता है ethics और ethics मतलब majoritarian concept उसी से क्या बनते है laws यही बोल सकता हूँ है aim क्या है values का helps in determining good or bad action right for example मैंने अगेन बताया pornography अगर आपके लिए सच में बैड है तो आप अकेले में भी देखोगे क्या नहीं और अगर नहीं है बैड तो आप समाज में तो बोलोगे it is very bad very harmful लेकिन अकेले में जाके घर में फोन में खोल लोगे तो यह चीज ध्यान कुछ example और भी दिये हो मैंने respect respect मतलब आपके parents के लिए आपकी respect है अगर वो सच में आप respect करते हो तो आप यहां भी अच्छा बोलोगे मन में भी अच्छा सोचोगे parents के लिए ऐसा होता कि मन में अपन गाली बखने लगते ममी पापा को शायद कभी नहीं एकाद दो के लिए हो सकता है बाकी लोगों के लिए तो नहीं तो यह चीज़ समझ में रेस्पेक्टिंग अल्टा डिग्निटी डिग्निटी ओनेश्टी ओनेश्टी अगें इट वैरिस मैंने बताया ना पर्स वाला एक्जामपल बाते किसकी कर रहेते हैं आप इमानदारी की है ना सोचते भ अधिक्स में रहेते हैं और एक्जामपल ट्रिपल तलाक गलत था पहले भी राजिव गांदी सरकार में बी ट्रिपल तलाक को एक बर सुप्रीम कोट ने क्या किया तो नल एनवाइड कर दिया था लेकिन राजिव गांदी गवर्मेंट ने अब वेल्यूस का मतलब क्या था प्रिफरेंस और इंडिविज़ और और एन और और अर्गनाइशन अब देखना वेल्यूस भी हमारी पीर प्रेशर से भी होती है अब यह लड़की क्या कर रही है उसको डिस्टैट कर रही है इंड इस अलसो अनेथिकल ध्यान रहेगा पेरेंस पेरेंस से आपने क्या सीखा रिस्पेक्ट डिग्निटी यह भी वेल्यूस है अब यह वाला तो बीच में कहां से आगया रुखो एक सेकेंड वेल्यू का मतला समझ में आया इजी था अब यह के लिखाओ मैंने वेल्यूस अर्मॉरल स्टैंडर्ड ऑफ पर्सन और ग्रूप यह उक्सफर्ड की डेफिनिशन है वेल्यूस क्या होते है अकॉर्डिन तो याद रहेगा आपकी वेल्यूस कैसे बनती है आपको अपने पैरेंट्स क्यों अच्छे लखते है एक तो घर में पता चल जाता पैरेंट्स अच्छे हैं बुरे है ना फिर दोस्त भी बताते कही बारा रहे क्या बोले दादा दादा करता रहता छोड़ बुड़े को और च कुछ सीख लिया है ना सोसाइटी से भी सीखते हैं इन्वार्मेंट मतलब क्या होता आपकी सराउंडिंग सराउंडिंग कैसी है शायद एक रोड पे चलता जो गरीब यह सलम का बच्चा है शायद वो आपके जैसा नहीं होगा क्यों क्यों कि उसका इन्वार्मेंट वैसा कोई बच्चा बच्चपन से ऐसे अटमास्फियर में पैदा हुआ जहां पर गाली पर गाली बखे जा रहे हैं पूरे सब के सामने उनके लिए एकदम ओपन गाली बखना क्या है आम बात है वो चीज उसकी वैल्यू वो शो करेगा आप लोग वैसी वैल्यू शो कर पाओग आप उनकी क्या करते हो रेस्पेक्ट करते हो इजी है यह है अब देखना वैल्यू कितने डाइक क्यों सकती है एक हो सकती है इंडिविजल वैल्यू दूसरी कौन सी है सोशल वैल्यू एन्वर्मेंटल वैल्यू और चौती कौन सी है और्गनाइजेशनल वैल्यू वैल्यू सब को समझे one by one, सबसे पहले समझते हैं बन क्या individual value, आपकी value हो सकती है, value का मतलब क्या होता है, preference और importance that we attach with something, आपकी value हो सकती है, self development, कि नहीं यार मुझे आप IAS बनना है, यह आपकी value है, जरूरी कि आपके दोस्को भी IAS बनना हो, नहीं, आपका importance क्या है, पढ़ाई करना, य लोगों की होती creativity, creative mind रहता है उनका, तो यह उनकी values हैं क्योंकि और वो इसको क्या करते हैं, importance देते हैं, societal value क्या रहती है, tolerance सीखते हैं, cooperation सीखते हैं, सीखते हैं, सब के साथ रहते हैं, तो सब के साथ हमारा behavior हम change भी करते हैं, है ना, next क्या है, environmental values, for example, कई लोगों के लिए deforestation एक बहुत बड़ा factor रहता है, chip को moment आप सबने देखा था, उन लोगों के दिमाग में क्या रहता है, compassion for the living beings, वो क्या मानते हैं, trees also have life, तो हमको क्या उनकी जगे रखके देखना चाहिए, तो यह लोग क्या कर रहे हैं, chip को moment में, एक value शो कर रहा है, और वो कौन सी value शो कर रह होगी, importance होगा, preference होगा, तो for example, Vishnu Gupta Academy एक organization है, उसके लिए क्या important है, profit making, बोल सकता हूं मैं, institution की भी एक value है, institution के लिए क्या important है, आपकी value अलग हो सकती है, क्योंकि आप individual हो, organization की भी तो कोई ना कोई value होगी, तो organization क्या value है, profit, media की भी value होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए, truth, बट वो होती है कि usually, नहीं, तो यह चीज ध्यान रखोगे, constitution की भी कुछ values होती है, like fundamental rights है, scientific temper है, fundamental duties में, DPSP है, फिर क्या है, respecting women's वगरा fundamental duties में बात करते हैं, right, तो यह किसकी values है, constitution की, values का मतलब क्या हुआ, बताओ जल्दीश, constitution किसको preference देता है, या फिर किसको importance देता है, ध religious value क्या होती है, devotion, भक्ती, brotherhood, भाई-चारा, और compassion for living beings, पोल सकता हूँ मैं, easy है, next क्या दिया हुआ है, अब values को कैसे inculcate किया जा सकता है, values मतलब आप किसको importance देंगे, किसको preference देंगे, again agent of socialization आ जाएगे, family, family से आपने क्या सीखा, compassion, respecting elders, cooperation, joint family में सीखते हैं, right, nuclear family में सीख society, society में आप क्या सीखते हो, tolerance, आप आए, अपने friends के साथ बेठे, आप उनको tolerate भी कर रहे हो, अच्छा लगे या बुरा लगे, बट आप उनको क्या कर रहे हो, tolerate कर रहे हो, different section of the people lives together, रहते हैं society में, अच्छा, society का मतलब सिर्फ class होता है कि आपकी, नहीं, आप इस class के भी member ह हो, आप indoor शेहर में रहे हो, वहां के भी member हो, आप मद्धिप्रदेश के भी member हो, आप इंडिया के भी member हो, and you are also a citizen of this world also, right, अलग-अलग जगे, अलग-अलग values काम आती है, right, जैसे आप यहां हो class में, for example, सारे एक ही religion के बेठे हैं, तो अभी आपको religious value जादा याद आईगी के नहीं, अभी आप okay, बुले, बुराई कर सकते हैं, दूसरे की, लेकिन अगर आप hostel गार पता चला, रूम्मेट वोई है, तो आपकी values थोड़ी सी change हो जाएगी, फिर कभी Hindu Muslim जगड़ा हो गया, तब आपकी values और change हो जाएगी, इंडिया की बात आई, even values आपको impact करती हैं क For example, आप vote देने जाओगे, नरेंदर मोधी जी को vote क्यों दिया जादा तर लोगों ने, बुले, राम मंदिर बनाई, यही था एक मुद्दा, यह क्या थी, value थी, लोगों की value थी, उनके लिए क्या important था, building up of राम temple, यही था जादा था हिंदूस के लिए, मेरे लिए भी opportunity कि मुझे वो temple चाहिए था, वो मिल गया मुझे, हाँ, यह मची, education से भी आपको कुछ values मिलती, like leadership, unity, unity मतलब सब साथ रहना कैसे सीखोगे, leadership qualities आपकी class में इमर्च करती है, बहुत सारे बच्चे रहते हैं, उनमें से आपने देख, ना आपकी class में भी होता होगा, एक हमेश qualities आई कैसे हो, education के group, history qualities से भी हम values सीखते हैं, बहुत सारी values सीखते हैं, freedom struggle के सीखते हैं, nationalism के values सीखते हैं, सीखते हैं कि नहीं सीखते हैं, फिर एक तरीका और होता है values सिखाने का, that is ostracization and appreciation, ostracization का मतलब होता है punishment, आपने कोई गलत काम किया, आपकी values बुरी थी, मैंने आपको क्या कर दिया, punish, तो आपको पता चल गया ना, these values are wrong, आपने गाली दी, आपके लिए, गाली के लिए बड़ा importance था आपका, बात बात में गालिया बगते थे, बट आपने गाली दी और मैंने आपको क्या कर दिया, punish कर दिया, तो अब आप दुबारा दोगे क्या, नहीं, तो family, society and education are socialization, और ostracization and appreciation are social control, ये control करते हैं आपको, ध्यान रहेगा, easy है, family से क्या सीखा आपने, compassion, respect for elders, cooperation, society से क्या सीखा आपने, tolerance, फिर क्या education से leadership और unity, ostracization से punishment और award, ध्यान रहेगा, juveniles को हम punish क्यों नहीं करते हैं, juveniles मतलब under 18 years of age, क्योंकि हम ये मानते हैं कि अभी उनका socialization complete नहीं हुआ है, socialization क्या है, अपने आपने एक process है, and process takes time, time लगता है, हाँ, हम बोलते हैं कि socialization complete मतलब उसको सही गलत की पहचान कब होगी, जब उसका socialization at least complete हो जाएगा, और complete कितने सा 18 साल में हम मानते हैं, 18 साल में, 18 साल के पहले हम मानते हैं कि उसका socialization complete नहीं हुआ है, इसलिए अगर उसने कोई चीज गलत कर दी तो उसको हम punish करेंगे, क्या नहीं करेंगे, ध्यान रहेगा, why juveniles are not punished, why not punished, because social control रहता है उनके उपर, वैसे family का रहता भी है, but they have not completed their socialization, बोल सक पता हूं, but कई बार rules को भी change कर दिया गया, after nearby case, सब को nearby case पता है, हाँ, उसमें बोला कि अगर अब ऐसा case किया, तो 16 to 18 वालों को juvenile नहीं मानेंगे, सिर्फ उस case में, बाकी cases में यह juvenile है, ध्यान रहेगा, so cannot be punished because they do not know what is right and what is wrong, इसलिए juvenile को punish नहीं करते हैं, easy है, अब देख न, values जो होती हैं, again वो दो type की होती है, values कितने type की होती हैं, दो type की, one is universal value, another is particularistic value, universal value क्या होती है, जो time के साथ change होती रहती है, sorry, universal मतलब जो कभी change नहीं होती है, like आप सब लोगों को क्या चाहिए, universal values देखना, like justice, सब को justice चाहिए, यह कभी change होता है क्या, नहीं, you always want justice, devotion, फिर लोगों को चाहिए, so these are universal values, यह change होती है क्या, नहीं, दूसरी values होती है, particularistic value, वो time के साथ change होती है, वो place के साथ change होती है, वो circumstances के साथ change होती है, like for example, time, sati pratha, यह किस के साथ change हो गई, time के साथ, पहले it was okay, now it is not okay, section 377, again time के साथ change हो गया, decriminalization हो गया, LGBTQ community का, तो यह क्या होई, एक ऐसी value होई, कौनसी value होई है, particularistic value, ध्यान रहागा, changes with time, changes with place, changes with circumstances, अब place के साथ क्या change होता, for example, women of Nagaland और women of Madhya Pradesh, देखने एक value है towards women, हमने देखा भाई, women को क्या दिना है चाहिए, बोले, equal representation in parliament और legislature, right, Madhya Pradesh में women को कितना reservation दे दिया, 50% इन पंचायच, Nagaland वालोंने कोई reservation नहीं दिया, तो यह value है, और value क्या हो रही है, यह change with place, Nagaland में no reservation, MP में 50% reservation, कई बार circumstances, killing क्या है, wrong, but self-defense में wrong है क्या, नहीं, तो circumstance भी बताते हैं, बोले, killing तो गलात है, फासी हो जाती है, यह सब पता है आपको, लेकिन self-defense में आप फिर भी किसी को मार सकते इनों कोई आप ही को मारने आगए, तो आप क्या करोगे, इंटर्म, उसको मार जोगे, right, so circumstances के regarding, killing is wrong, but not in self-defense, तो हमने देखा, values दो टाइप के होती है, universal and particularistic value, particularistic value मतलब जो change होती है, with time, with place, and with circumstances, ध्यान रहेगा, with circumstances, और यह universal value क्या रहे थी, love, truth, peace, non-violence, यह सब को और यह change होती है, क्या, you always want love, you always want truthful people, you always want to live peaceful life, you want to be non-violent also, कुछ लोगों को नहीं भी रहता होगा, but at least यह सब लोग चाहते हैं, यह सब लोग नहीं चाहते हैं, यह सब लोग चाहते हैं, यह सब लोग चाहते हैं, ध्यान रहेगा, so values क्या होती है, universal and particularistic, इसमें किसी को कोई doubt है अभी तब, बोलो, किसी को कोई doubt है, ठीक है, मैं एक मिनट पानी पीलूँ, लिखना है कि आप लोग को, यह तो मैं share कर दूँगा, चलो ठीक है, time भी हो गया है, एक बार revise करें, पांच मिनट में सारी चीज़ें क्या-क्या बढ़ा है, देखो, सारे subject क्या equally easy होते हैं, नह होते हैं, for example, geography, quality, यह कैसे subject एकदम, easy, ethics तुम लोगों ने कभी पढ़े नहीं है, इसलिए ethics क्या लग सकता है, कुछ समय के लिए, tough, लेकिन ethics से घबराना है क्या, नहीं, अगर ethics easy है, tough है, एक बार net पर सर्च कर ले ना, इसके videos, ठीक है, समझ आ जाए तो मुझे भी बताना, यह सचा ही बता रहा हूँ, ethics समझ में नहीं आता, क्योंकि ज्यादा तर लोग उसको क्या कर देते हैं, एकदम complicated बना देते हैं, अपन क्या करेंगे, ethics को कैसे समझ नहीं कोशिश करेंगे, एकदम basic understanding लेंगे, और उसको real life के साथ क्या करेंगे, connect करेंगे, जैसे ही एक topic अपन for example, एक अच्छा खासा topic cover हो जाएगा, उस पर जो भी previous year questions आएं, उनको अपन यहीं पर क्या करेंगे, discuss करेंगे, obviously मैं पूरा answer नहीं लिख के बताऊंगा, लेकिन अपन question में क्या क्या होना चाहिए, वो discuss करेंगे, case studies, cakewalk बन जाएगा आप लोग लोग, इतना easy हो जाएगा, बस क्या है, देखो, ethics में important होता है, आपको definitions पता होना चाहिए, सारे words की, क्योंकि वो direct words mention करते हो, और अगर word ही नहीं पता तो आप उसके बारे में लिख पाओगे क्या, और example, आज मैंने कौन-कौन से word यूज़ करें, morality, ethics, compassion, empathy, empathy भी उस करा है कि मैंने, sympathy, compassion और empathy, हाँ ठीक mob-linking, हाँ वो word हो सकता, ostracization, appreciation, तो यह क्या है, words है, और words क्या होना चाहिए, हमको याद होना चाहिए, तो जल्दी से एक बार recap करें, हम लोगों को नहीं क्या देखा, we have started with the definition of morality, so what is morality, it is individual orientation, यह क्या था, individual orientation, towards, हाँ, good or bad, हाँ, right or wrong, फिर आगे बोलो, just and unjust, यह लिख सकता हूँ मैं, just and unjust, morality किसके लिए रहती है, अगर देखा जाये तो अपन बोल सकता हूँ मैं, individual के लिए, easy है यह, easy है, फिर morality का अगर अपन sum कर देते हैं, sum of morality is ethics, sum of morality is ethics, so ethics is a societal phenomenon, बोल सकता हूँ मैं, ethics क्या है रहता है, societal orientation, orientation, बोल सकता हूँ, societal orientation, towards what, towards good or bad, again right or wrong, just or unjust, बोल सकता हूँ मैं, यह क्या हो गया, ethics, फिर क्या देखा था अपन ने, फिर क्या देखा था बोलो, कि ethics को अपनने किसके साथ connect करने की कोशिश करी थी, legality, legality versus अपनने क्या देखा था, ethics, हाँ या फिर morality, बोल सकता हूँ मैं, फिर इसमें कुछ examples देखे थे, अपनने किसके examples देखे थे, बोलो, सती का देखा था और दावरी का देखा था, यह देखा था, सती के अपनने दो time frame देखे थे, एक देखा था अपनने, earlier period में, earlier period में सती क्या था, बोलो, लीगल था, प्लस, ethical था, फिर वैसे बाद में यह illegal भी हो गया था, बोल सकता हूँ मैं, बाद में क्या हो गया था, illegal भी हो गया था, बट ethical था, earlier society में, बट present day society में या आज की society में, it is illegal भी हो और unethical भी हो, ध्यान रहेगा, सो यह अपनने देखा, मतलब ethics क्या हो रहा है, change हो रहा है, इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ, it is not universal, बोल सकता हूँ, science is universal, but ethics is not universal, ध्यान रहेगा, डावरी का देखा मैंने, डावरी का भी दो समाज में देखा पनने, earlier society और present day society, बोल सकता हूँ मैं, earlier society में क्या था, डावरी का status, it was legal as well as ethical, आज की society में क्या है, अज की society में क्या है, it is, illegal plus ethical, आज भी ethical है न डावरी तो, आज भी accepted है, लड़के लड़की दोनों को accepted यह मत बोलोगे लड़के बोल रहे हैं पैसा दो नहीं दोनों को accepted है यह चीज ध्यान रहेगी फिर अपने और क्या देखा था उसके बाद legality को फिर अपने section 377 भी देखा था mob lynching भी देखी थी कुछ और examples भी देखे थे for example अगर मैं बात कर रहा हूँ किसकी mob lynching किसकी बात कर रहा हूँ मैं mob lynching की बात कर रहा हूँ मैं mob lynching क्या बोलता है mob lynching क्या है it is ethical और unethical ethical for those who are performing the act जो काम कर रहे हैं उनके लिए तो क्या है वो ethical है सही है अच्छी बात है just है but it is illegal why it is illegal because it involves killing ध्यान रहेगा easy है फिर अपनने क्या देखा था आगे बताओ जल्दी से और क्या देखा था पनने फिर अपनने देखा था कि how ethics is formed या how societal orientation is formed आपका society के towards orientation कैसे form होता है यही देखा था पनने how क्या लिख दूँ मैं societal orientation is formed societal orientation का मतलब क्या है simple words में किसकी बात कर रहा हूँ how your ethics is formed यही बोल सकता हूँ मैं so कैसे बनता है जल्दी से बताओ कैसे बनता है हाँ सबसे पहले आपनने देखा था वो agents कौन थे agents of socialization सबसे पहले आप पैदा हुए birth to death तक चलेगी है पूरी process from B to D लिख सकता हूँ मैं birth to death तक चलेगी सबसे पहले कौन था family सबसे पहले कौन था आपकी family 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 से क्या सीखा आपने respecting elders tolerance patriarchy है ना तो बिल्कुल आपने क्या सीखा tolerance respecting elders फिर patriarchy self restraints आपने family में भी सीखा बाकी जगे भी सीखा फिर family के बाद दूसरे नंबर बाद किस से internet करते हो friends फिर friends के बाद education अच्छा friends से विसे क्या सीखा आपने friends से क्या सीखा आपने friends में बिल्कुल tolerance सीखा cooperation सीखा अगर आप अपना behavior हमेशे बुरा रखोगे तो दोस्त बनेंगे क्या नहीं सो tolerant भी होना पड़ेगा भले मजबूरी में सही और धीरे धीरे उसको आप अपनी life में क्या कर लोगे inculcate कर लोगे और सच में भी आप क्या बन जाओगे tolerant फिर आया education education से अपने देखा values बगर सीखी freedom struggle history से सीखा quality से सीखा democracy बगरा फिर ओवर क्या सीखा पने हां कौन religion बिल्कुल religion से क्या सीखा पने compassion integrity tolerance brotherhood यही सारी चीज़े किस से सीखी religion से फिर कौन आया media media से क्या सीखा पने कुछ अच्छी चीज़ें कुछ बुरी चीज़ें for example communal communal ideology कहा से आती है मेडिया से कास politics truth सीखा गया तुमने मेडिया से कौन सीखता है truth मेडिया से हां बताओ इसने मेडिया से truth बोलना सीखे लिया जो खुद कभी truth नहीं बोलती ठीक है मेडिया के बाद क्या देखा अपनने inspiring personalities बिल्गुल personalities फिर अपनने उदर आक्षे गुमार विराट खोली वगेरा को देखा फिर और laws को देखा laws भी हमारा societal orientation को क्या करते हैं फ्रेम करते हैं for example murder is रॉं ये किस ने बताए हमको law ने बता है ये सीखा फिर उसके बाद हम लोगोने क्या किया बता हो जल्दी से emlie cents ये रहाम लोगों ने morality देख ली एthics देख लिए legality vs morality देख लिए फिर हम लोगों ने ओर क्या किया बोलो जल्दी से अभी types of ethics तो अपने देखें यह तो कल देखें values देखें फिर उसके बाद next topic हमने क्या देखा था values क्या देखा था हम लोगों ने values so what are values फिर हमने क्या देखना शुरू किया था बोलो values so values क्या होती है preference और importance preference और importance towards something यही बोल सकता हूं मैं values good भी हो सकती है बैड भी हो सकती है लेकिन values कम ने मत्ला समझा दिया values वो होती है जो आप अकेले में भी उनको respect करते हो और public के सामने भी respect करते हो so value morality से बढ़कर है, right समाज में आपका behavior कुछ होता है और अकेले में आपका behavior कुछ होता है, वो ही है values आपके जो अकेले में behavior रहता उसको denote करती है values can be good or bad good or bad values तो होती है लेकिन values दो type के हो सकती है एक होती है universal values और एक होती है particularistic values universal value क्या होती है universal values are static मतलब यह change होती है क्या they do not change like love, peace, truth honesty change हो जाती है non-violence यह सब क्या रहती है everybody wants them and they do not change with time फिर कुछ होती है particularistic यह हमेशे क्या होती है change change होती है according with time place और circumstances यह बोल सकतो हमाँ time के according जो value change होती है उसका क्या example देखा था अपन ने time के according जो value change होती है जल्दी बताओ सती प्रथा दावरी यह change हो रही है value हमारी with time place के according change होती है reservation MP में 50% नागा लेंड में no reservation circumstances killing is wrong but not in self-defense सभी को समझ मैं है कोई doubt किसी को इसको share कर देता हूँ वो slide को group पे डाल देता हूँ वो slide ही तुमारे notes है समझ गए न notes की जरुवत है क्या वो slide ही क्या है notes है बाकी जब अपन question discuss करेंगे ना तो यह सारी चीजे जो पढ़ रहे हैं उसको कहां आ जाएंगी अपनी copy में already आ जाएंगी through questions question writing practice करेंगे तो सारी चीजे कहां उतर जाएंगी copy में अगर मैंने question बनाया ethics के उपर तो obvious है आप definition लिखोगे उसके बारे में लिखोगे तो notes भी बनते चलेंगे लिकिन अपन notes किसके form में बनाएंगे question answer के form में अभी सब लोगों को कल homework करके लाना है मैं यह slide तो भेज देंगी तो सब लोग उतार के लाओ गया is it is copy में और अपने हिसाब से जो लिखना उसनों लिखते भी रहना ठीक है यह कर लिया share इसको लोग भी कर लो तीनो तो phone में PDF आ जाएगा इसका किसी को कोई doubt है समझ में आया कि नहीं यह बताओ नहीं आया ठीक है सती प्रता समझ में आया वो बहुत important है आज की लड़कियों के लिए ठीक है पहले की society अच्छी थी है बुरी थी क्यों क्योंकि वो सती प्रेक्टिस घर दिली चलो यह हटा दो ठीक है फिर कम मिलेंगे अपन कल मिलेंगे सुनो कल मिलो कल यही टाइम पे अपन छुट्टी रखेंगे वेडनस डे वगेरा को कल टाइम आज क्या टाइम था बारा से एक था टाइम अपना की दस बज़े से था वेल्यू सिस्टम वीक तो नहीं होगे दारू आरू रूपन की लिए ठीक है टाइम सेम रहेगा समझ गया रीशी को समझ में आया है की नहीं आया आ गया गजिन को ठीक है फिर कल कंटिन्यू करते हैं नहीं दुर जाइम